आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे facial recognition recognition technology की। singapore पहला देश बन गया है जो facial recognition अपना रहा है ताकि आप सरकारी सर्विसेज को ले सकें। बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम बात करेंगे कि facial recognition है क्या, facial recognition और Facial Verification में क्या फ़र्क होता है, और क्या ये जो singapore कर रहा है वो सही है। देखिए singapore की बात करें तो बिजनेस करना है तो singapore चले जाइए, आपको खूब पैसे कमाने हैं तो singapore चले जाइए, बहुत ज़बरदस्त माइंड है, कुछ इनोवेटिव करना है तो singapore चले जाइए। तो singapore एक तरीके से बहुत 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 ज़्यादा डेवलप्ड है। एक छोटा सा आइलैंड है, किसी ने नहीं सोचा था singapore के पास पीने तक का पानी नहीं था, लेकिन ली कुआन यू ने उसको बदल के रख, ली कुआन कू ने उसको बदल के रख दिया। उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, एक घंटे का सेशन है। singapore की पूरी की पूरी कहानी आपको उस लेक्चर में पता लग जाएगी। वो जो विजनरी इंसान था ना, 1963 में जब उसने सत्ता संभाली, उसने singapore को बदल के रख दिया। उसका मॉडल, उनका मॉडल अगर पूरी दुनिया अपना ले तो पूरी दुनिया बदल जाए। गजब का, मतलब गजब के इंसान थे। आप उनकी जरूर स्टोरी देखिएगा, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। फिलहाल हम singapore की बात करेंगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्विटर इंस्टा दोनों पे ही मैं आ गया हूँ। रात आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूँ। आप इंस्टा पे पूछिएगा तो ज़्यादा बेटर होगा। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इनको अवेल कर सकते हैं। ये देख लीजिए, छोटा सा आपको singapore दिख भी नहीं रहा होगा, यहाँ तो दिख ही रहा है, ये तो है ही बड़ा, लेकिन अगर आप वर्ल्ड मैप में देखें कि आपको singapore दिख रहा है, यहाँ पे है singapore, तो बहुत छोटा है singapore, एकदम सदर्न टिप में है, ठीक है। ये मलेशिया है, ये आप देख सकते हैं ना, तो बिल्कुल यहाँ पे ही लोकेटेड है। और यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ मलक्का के साथ वेस्ट में, वेस्ट में आपको स्ट्रेट ऑफ मलक्का दिखेगा। और उसके बाद फिर अगर साउथ में जाएंगे तो आपको छोटे छोटे आइलैंड्स दिखेंगे, साउथ चाइना सी भी बगल में है। तो singapore की बात करें तो छोटा सा आइलैंड है, तिरसठ सैटेलाइट आइलैंड आपको यहाँ पे मिलेंगे, लेकिन गजब के लैंड प्रोजेक्ट्स यहाँ पे चलाए गए हैं। देखिए ये जो छोटे छोटे आपको आइलैंड्स दिख रहे हैं ना, ये बेसिकली ब्रिटेन ने अपने कब्जे में कर लिए थे। ये सब ब्रिटिश का पार्ट था। ब्रिटिश को जहां पे ट्रेडिंग पोस्ट दिखता था उनकी आंखें चमक जाती थी, इसी से ही उन्होंने खूब पैसा कमाया। अगर गुजरात की भी भारत की बात करें तो गुजरात एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोस्ट था। आपको पता है कि ब्रिटेन जो है वो ट्रेडिंग पोस्ट को ही अपना निशाना बनाते थे और वहां से ही शहर, आप अर्बनाइजेशन के बारे में पढ़िएगा, जब पैसा आया तो अर्बनाइजेशन हुआ, शहरीकरण हुआ। हालांकि शहरीकरण 2000 साल पहले से ही हो रहा था, लेकिन इसमें ब्रिटेन का भी बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि जहां पे वो ट्रेडिंग पोस्ट देखते थे उस पूरे शहर को डेवलप कर देते थे। जैसे भारत में भी इनकी तीन प्रेसिडेंसी थी, एक बंगाल, एक मद्रास और एक बॉम्बे, और तीनों में कॉमन क्या था? तीनों कोस्टल एरिया थे, कोस्ट से लगते थे। तो ये इनके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए था क्योंकि ट्रेडिंग आसान होती थी, कॉटन, टेक्सटाइल, मसाला सब यहीं से। तो singapore भी एक इनके लिए ट्रेडिंग कोस्ट रहा। यहाँ पे बहुत सारे चाइनीज सेटल हुए आके। आपको पता है singapore की जो चार ऑफिशियल लैंग्वेज हैं, अब चार ऑफिशियल लैंग्वेज के आप नाम देखिए। पहली है इंग्लिश, इंग्लिश तो होगी ही होगी क्योंकि ये ब्रिटेन के पास था। देखिए यहां पे लैंग्वेज और कल्चर का चोली दामन का साथ है। कैसे? जितने लोग यहां पे आके सेटल होते जाएंगे वो देश उतने कल्चर को अपनाएगा। अब जैसे यहां पे सबसे पहले चाइनीज आते थे तो लोग यहां पे चाइनीज बोलते, तो एक ऑफिशियल होगी यहां पे चाइनीज, चाइना के पास था। फिर आते थे इंग्लिश, ब्रिटेन आए, ब्रिटेन ने यहां पे काफी टाइम तक, आज भी आप singapore में देखेंगे तो सबसे आखिरी में ब्रिटेन गए, ब्रिटिश गए, ब्रिटेन गया तो ब्रिटिश कल्चर यहां पे देखने को मिलता है, तो इंग्लिश भी एक ऑफिशियल लैंग्वेज है। फिर मलेशिया, बिल्कुल मलेशिया के सदर्न टिप पे है ये, तो मलाया, और चौथी तमिल है, चौथी तमिल है, तो तमिलियंस भी यहां पे रहते हैं क्योंकि ट्रेडिंग पोस्ट था, तो इसीलिए ये चार ऑफिशियल लैंग्वेज है। और बहुत ही शानदार यहां पे इनका मतलब singapore का इतिहास रहा है। और ब्रिटेन के पास था, फिर 1959 में इनको आजादी मिली, फिर मलेशिया के साथ एग्रीमेंट में आया 1959 से 63 तक, और अल्टीमेटली 65 में singapore बना। आसियान डिक्लेरेशन हुआ 1967 में, और उसके बाद से ली क्वान क्यू ने, ली क्वान यू ने सब कुछ बदल दिया, सब कुछ। singapore को एक मतलब singapore उस समय ऐसा था कि उस समय दंगे हो रहे थे, लोगों के पास खाने के लिए नहीं था, खाने को तो छोड़िए पहनने के लिए नहीं था, इतनी बुरी हालत थी, लेकिन उस, उस इंसान ने सब कुछ बदल दिया। सबसे ज्यादा यहाँ पे बुद्धिस्ट रहते हैं, बुद्धिज्म है 33.2%, फिर क्रिश्चियनिटी है, फिर इस्लाम है, हिंदुइज्म भी यहाँ पे 5%, हिंदू भी यहाँ पे 5% लोग रहते हैं। लेकिन singapore दोस्तों अपने बिजनेस के लिए जाना जाता है। वर्ल्ड वॉर टू में singapore को जापान ने भी ऑक्यूपाई किया था, मैंने आपको बताया था जापान एशिया में अपनी पावर बढ़ाना चाहता था, तो singapore अपने बिजनेस के लिए जाना जाता है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में singapore हमेशा टॉप पे रहता है। Second highest GDP per capita, दुनिया में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी आपको singapore में मिलेगी, सत्तावन लाख लोग यहाँ पे रहते हैं। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में नौवीं रैंक है, नौवीं। इकोनॉमिक फोरम में भी मोस्ट कंपिटेटिव ये मार्केट है और फ्री इकोनॉमी है, तो बहुत ही गजब है एक तरीके से। टैक्स हेवन है यहाँ पे, अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आसानी से शुरू कर सकते हैं singapore में। तो ये सब है। तो singapore तो बहुत ज्यादा डेवलप है, तो बहुत ज्यादा singapore की बात हो गई। अब हम अपने न्यूज की, अपने खबर की बात करते हैं कि खबर क्या है। तो खबर यही है कि singapore पहला ऐसा देश बन गया जिस, जिसमें आप जो भी सरकारी सर्विसेज है, जो ऑनलाइन गवर्नमेंट सर्विसेज है, अब आप facial recognition से ले सकते हैं और टैक्स भी आप facial recognition से भर सकते हैं। देखो, सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि फर्क क्या होता है। फेशियल दो चीज होती है, एक होता है facial recognition और एक होता है Facial Verification.
Facial recognition और Facial Verification दोनों ही चीज, दोनों ही लगभग सेम है। फेसेस को ही आपको स्कैन किया जाएगा, ठीक है, आपके चेहरे को स्कैन किया जाएगा, लेकिन एक छोटा सा फर्क होता है। फर्क यह होता है कि जहां वेरिफिकेशन की बात करें तो आपके फेस को वेरीफाई किया जाता है। डेटाबेस में आपने जैसे स्कैन किया, डेटाबेस में स्टोर हो गया। अब उसके बाद जब आप दोबारा उस चीज को एक्सेस, जैसे आपका मोबाइल है, ठीक है, आपने मोबाइल को, आपने उसमें Facial Verification लगाया, तो होता क्या है कि जब तक आपका वो चेहरा पहचानेगा नहीं तब तक वो फोन लॉक नहीं करेगा, अनलॉक नहीं करेगा। समझ गए कि नहीं? यानी कि आपका चेहरा जो है वो डेटाबेस में स्टोर है और जैसे ही आप फोन खोलेंगे आपका चेहरा उसने पहचान लिया, पॉइंट्स पहचान लिए, तुरंत आपको एक्सेस मिल जाएगी। तो ये होता है वेरिफिकेशन। वो वेरीफाई करता है कि आप ही हैं कि कोई और है। अगर आपने चश्मे के साथ फोटो खिंचाई है, मतलब चश्मे के साथ आपने वेरीफाई कराया है, और अगर आप चश्मा हटा के वेरीफाई करते हैं तो वो नहीं लेगा। आप समझ रहे हैं मैं कहना क्या चाह रहा हूं? तो वेरिफिकेशन मतलब होता है कि जब सब्जेक्ट के फेस को स्कैन किया जाता है और जो एग्जिस्टिंग है डेटाबेस में अगर उससे मैच कर गई, आपको एक्सेस मिल जाएगा। अब ये फोन में होता है, बेसिकली यहां पे आपको कुछ मिलता है। वेरिफिकेशन का मतलब है कि अगर आप अपने फेस को स्कैन करा रहे हैं तो बदले में आपको कुछ मिलेगा। वो होगा क्या? एक्सेस। जैसे स्मार्टफोन चला रहे हैं, कोई ऐप चला रहे हैं, तो आपने जैसे ही आपका फेस स्कैन हुआ आपको एक्सेस मिल जाएगा, आप उसको यूज कर सकते हैं। वो हो गया वेरिफिकेशन। Recognition अलग होता है। Recognition मतलब होता है पहचानना। Recognition दोस्तों कहीं पे भी चलता, चल सकता है, ठीक है। जैसे आप प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं, आप रेलवे पे जा रहे हैं, तो यहां पे अगर स्टेशन पे, ट्रेन स्टेशन पे Facial Recognition लगा हुआ है तो सबके फेसेस स्कैन करेगा। डेटाबेस में ढेर सारे फेसेस होंगे, सबके फेसेस स्कैन करेगा। आपने एक नेशनल आईडी बनाई होगी, जैसे आधार, हमारे आधार है वो एक तरीके की नेशनल आईडी है। तो नेशनल आईडी में क्या है, आपके फिंगरप्रिंट्स हैं। तो अगर आप कहीं पे भी कुछ गलत करते हैं या किसी ने मर्डर कर दिया तो उसके फिंगरप्रिंट्स को मैच करा के हम मर्डरर्स को पहचान सकते हैं। कहीं ना कहीं उसने फिंगर, जैसे मान लो कि आ, आ, कहीं ना कहीं तो उसके फिंगरप्रिंट्स होंगे ही ना, तो फिंगरप्रिंट्स को मैच कराया और आपने फिंगरप्रिंट्स आधार बनवाते हुए फिंगरप्रिंट्स दिए ही होंगे। पूरा कच्चा चिट्ठा, पूरी जन्म कुंडली आपकी आ जाती है। तो कहीं ना कहीं आपका फेस जो है वो डेटाबेस में स्टोर होगा। तो जैसे ही आप जा रहे हैं, खूब सबका वो फेस जो है वो रिकॉग्नाइज करेगा, सबके फेस को स्कैन करेगा। अब इसमें फायदा ये होता है कि मान लो कोई टेररिस्ट है, कोई आतंकवादी है, अब वो भी स्टेशन पे आ गया तो उसका फेस रिकॉग्नाइज करके तुरंत अथॉरिटीज को बता देंगे। ये, ये डिफरेंस है। तो वेरिफिकेशन में आपको एक्सेस मिलता है, Recognition में बेटा सब लपेटे में आते हैं, ठीक है। तो Facial Recognition है ये, समझ गए? आई होप मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया होगा। देखो facial recognition थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आप समझ ही गए होंगे। यहां पे आप वेरीफाई मतलब आपको एक्सेस नहीं मिलता किसी चीज का, लेकिन वेरिफिकेशन की बात करें तो ये थोड़ा सा ज्यादा जेंटल है। तो अब इसको जो है, ये टेक्नोलॉजी जो है, इसको सिंग पास बोला जा रहा है। ये बेसिकली एक डिजिटल आइडेंटिटी स्कीम है जिसमें 400 से ज्यादा online services including tax declaration, tax को भी आप डिक्लेयर कर सकते हैं, बस आप फेस अपना रिकॉग्नाइज करवा दो। पब्लिक हाउसिंग एप्लीकेशन, ये सब आपके फेस से हो सकती है। अब इससे फायदा ये होता है, झंझट से आप बच जाएंगे, आप झंझट से बच जाएंगे। देखो ये नेशनल आईडी है, मैंने बताया कि singapore पहला ऐसा देश बन गया है, ये बायोमेट्रिक चेक होगा और इसमें आप प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों ही सर्विसेज को अवेल कर सकते हैं। और आपको अपना फेस स्कैन कराना पड़ेगा, मतलब आपको वहां पे जेन्युइनली प्रेजेंट होना पड़ेगा। फोटोग्राफ दिखा के ऐसा नहीं कर सकते कि फोटो दिखा दी तो वो स्कैन करके आपको आपको वहां पे जेन्युइनली प्रेजेंट अपना फेस दिखाना पड़ेगा। तो इसीलिए इसी टेक्नोलॉजी को सिंग पास बोला जा रहा है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है डिजिटल इकोनॉमी के लिए, बिजनेस के लिए, सरकार के लिए। अमेरिका और चाइना जैसी टेक कंपनीज भी इस समय Facial Verification कर रही हैं और बहुत सारे ऐप्स भी आप देख रहे होंगे, जैसे एप्पल फेस आईडी हो गया, गूगल फेस अनलॉक हो गया, ये बहुत सारे चाइना का अलीबाबा हो गया। इनफैक्ट फोन में भी अब facial recognition होता है, मतलब वेरिफिकेशन होता है, ठीक है। तो Facial Verification इंपॉर्टेंट है। नेशनल, अभी मैंने बताया कि एक नेशनल आईडी होती है, उसमें आपकी सारी जानकारी होती है। जब आप फॉर्म भरते हैं आपका फेस को स्कैन किया जाता है, फिंगरप्रिंट्स लिए जाते हैं। तो यानी कि क्या होता है कि दोबारा आप कहीं पे भी अपना फेस स्कैन कराएंगे, डेटाबेस में तो वो ऑलरेडी स्टोर है ना, सारी इंफॉर्मेशन सामने आ जाएगी, तो इससे आसानी हो जाती है। लेकिन इसका यूज भी कर सकते हैं ना, गलत यूज भी हो सकता है, ये हमेशा से ही एक डर लगा रहता है, ठीक है। यूज किया जाएगा, देखो यूज कैसे किया जाएगा, सिंपल है। इसका यूज की अगर बात करें तो singapore टेक्नोलॉजी वैसे तो ऑलरेडी यूज में है। singapore के जो टैक्स ऑफिस होते हैं ना, वहां पे जो ब्रांचेस है, जो कियोस्क मशीन है, वो ऑलरेडी यूज कर रही हैं। singapore के बैंक भी, डीबीएस, वो भी अपने कस्टमर को ये रियायत देता है कि आप ऑनलाइन अकाउंट इस टेक्नोलॉजी से खोल सकते हो। पोर्ट्स में भी अगर आपको जाना है, एंट्री लेनी है, इंपॉर्टेंट पोर्ट, क्योंकि आपको पता है कोस्टल एरिया है, समुद्र से एक्सेस है, तो अगर आपको पोर्ट पे भी एंट्री लेनी है तो भी आप Facial Recognition पे जा सकते हो। तो ये सारी चीजें हैं। प्लस बहुत सारे और भी एप्लीकेशन इसके हो सकते हैं, न्यूमरस। देखिए 400 सर्विसेज है, 400 सर्विसेज आप यूज कर सकते हैं। प्लस बहुत exam देना है तो आप फेस रिकॉग्नाइज कर दो। हालांकि भारत में तो अभी नहीं होता, लेकिन भारत में अभी भी आपके आ, वो लिया जाता है, थंब प्रिंट्स लिए जाते हैं, ठीक है ना, मतलब फिंगरप्रिंट्स तो लिए ही जाते हैं। आपने देखा होगा जो बैंकिंग के exam होते हैं वहां पे बायोमेट्रिक चेक होता है, फेस को रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता, फोटो खींची जाती है।
ठीक है, ये लेक्चर था, आई होप आपको समझ में आया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक एक चीज मैंने बता दी। जब भी मैं इस तरीके के, जब कोई देश का नाम आता है तो मैं थोड़ा सा उसका इतिहास बता देता हूँ, ताकि आपको पता चले कि ये देश अभी जो तरक्की कर रहा है इसने कितना कुछ झेला है। तो singapore का इतिहास जो है ना वो कुछ नहीं था, एक आइलैंड था, जंगल था, वहां पे लोग भी यहाँ पे कोई पढ़े लिखे नहीं थे। लेकिन आज अगर आप singapore जाएंगे ना तो लगेगा जन्नत में आ गए, क्योंकि लोगों की मेहनत है वहां पे। कुछ नहीं पढ़ते नहीं, देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।